हेलो एवरिवान श्वागत करती हूं आप सभी का हमारे नए यूट्यूब चैनल में आज में करनी वाली हूं अपने बतीजी का हेर कट वैसे मैंने इसका हेर कटिंग का वीडियो आप सिर्फ के लिए लेकर के आया ही था मैंने इसकी बालों को अन्ली ट्रेमिंग किया था कुछ लोग चाहते कि नहीं बच्चों का बाल बढ़ा रहे हैं कुछ लोग चाहते हैं नहीं बच्चों का बाल छोटा रहे हैं तो फिर उसके बाद फिर से इन्होंने बोला कि इसके बालों को छोटा छोटा कर दीजिए क्यूंकि इसकूल जाना रहता है बच्चों का बाल बा कटिंग कर दीजिए वहां तक कवर होना चाहिए तो अभी मैं इसके बालों को छोटा-छोटा कटिंग करने वाली हूं आप लोग भी देखो कि मैं इसके बालों को कैसे काटने हूं बस में नॉर्मल तरीके से कटिंग कर रही हूं यह कपड़ा काटने वाला इससे बाल अच्छे से बट फिर भी मैं कोशिस करूंगी कि मैं इस सीजर से अच्छे से कटिंग कर लू और ऐसा होता नहीं कि आप बोलो कि इतना काटने तो लोग उपर तक काट देगी जितना कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है जितना आप चाहोगी उतना बालों को बेजती सेल करती हैर पारलर वाली बालों को बेच देती है इसलिए अख बोली है कि इतना बाल काट तो लोग बहुत जहादा बाल काट देती ताकि इस और यदि आप घ़र पर बाल काट वांगे या फिर खुद से काट लोगे तो बहुत ही अच्छी बात है मैं तो अपने बालों को घर पे खुझ से काट लेती हूँ मैं पारला नहीं चाती हूँ या फिर कुछ भी करना है मैं पारला नहीं चाती चितना हो सके मैं अपना घर पे खुझ से कर लेती हूँ जो भी चीज़े करनी है मुझे घर पे करती हूँ आप देख सकते हैं कि मैं कपड़ा काटनी वाला सीजर से और ये मतलब तीजधार वाला भी नहीं है सीजर जो भी आपके घर में आप घर पर ही कटिंग कर सकते हैं कुछ इस तरीके से बालों को सबसे पहले मैंने गिला कर दिया था उसके बाद फिर मैं यहाँ पर कंगी की हल्प से बार-बार कंगी कर रही थी और उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा हेर्स थे मैं उसको कटिंग कर दे रही थी और ये बहुत ही बड़ा ये वाला कैची आता है कपड़ा काटनी वाला कैची पता ही होगा जो लोग कपड़े काटते होंगे, सिलाई ये सब करते होंगे ये कैची बहुत ही भारी भी होता है चलाने में नहीं बनता है और हम लोग का आदत है, हम लोग का जो हेर कटिंग वाला सीजर आता है वो हलका होता है, इतना भारी नहीं होता बारी वाला भी आता है बट वो थोड़ा दूसरा ही रहता है तेजधार वाला होता है ताकि बल सही से कट जाते हैं ये जो सीजर है ना ये तेजधार वाला भी नहीं है बट मैं फिर भी इससे बहुत ही अच्छा कटिंग करती हूँ मेरी बतीजी तो बहुत ही खुश हो जाती है, सब को भूलता है, हाँ इस बार बहुत ही अच्छा कटिंग हुआ है, इतना ही चाहिए था साइस, जादा ना लंबा ना जादा छोटा, इतना ही चाहिए था, क्योंकि पिछले बार जो हेर कटिंग हुआ था, वो only trimming हुआ था, मै लोग जल्दी चोटी नहीं बनाता है, स्कुल जाने में लेट हो जाता है, चोटी कौन बनाएगा, इतना टाइम नहीं है, किसी के पास की कोई चोटी बना दे, मेरी बतीजी का, तो चलो इसका बाल ही काड़ देते हैं, नहीं बनेगा चोटी, तो यहाँ पे सिर्फ यह हेर बेंड या फिर क्लिप लगा करके जा सकती है, यदि बाल चोटा चोटा रहेगा, तो वो हेर बेंड भी लगा कर जा सकती है, इसकुल में, और पढ़ने वाल बच्चा लोग को बाल चोटा ही रखना चाहिए, बड़ा बाल रखके अभी से ही क्या करेगी, बड़ा बाल बाद में होते रहेगा, वैसे तो जब मैं बच्ची थी, तो मेरे बालों को वोई कट कटवा दिया जाता था, बच्चा में, 5-6 क्लास तक मेरे बाल तो वोई कट ही थे, लड़का जी से मेरे बाल बिल्कल छोटा छोटा सा रहता था, मेरे फोटोस भी हैं बच्पन के, मम्मी दिखाती है, और मुझे याद भी है कि मेरे बाल पहले ना, ब्यूटी पारलर में नहीं, बलकि सालोन में कटवा दिया जाता था, मुझे याद है, सब कोई मुझे ले जाता था, सालोन में और लड़का जी से बाल कटवा दिया जाता था, और अभी मैं खुद से ही अपना बतीजा बतीजी लोग या किसी का भी हेर कटिंग करना है, तो जो भी सीजर है मैं उसी से काटिंग कर देती हूँ, क्योंकि और बच्चा लोग का सबस्चा दिकत क्या होता ने, कि वो लोग गर्दन कभी इधर करेंगा, कभी सार इधर, कभी उधर, लोग एक जगा अस्तिर से नहीं रहता है, वो लोग बस उचलते रहेगा इधर से उधर, यह तो थोड़ा सांथ भी है, लेकिन गर्दन इधर से उधर कर रहे थी, पिछला बार भी ऐसा ही कर रहे थी, अभी भी ऐसी, मैंने इसका जो हेर कटिंग किया, फ्रेंट में हलका स्मॉल रहेगा, और पीछे से लॉंग रहेगा, ऐसा मैंने इसका कटिंग ही किया है, और आगे का बाल इसका मूड़ा हुआ है, क्योंकि ये ना हमेशा अपने बालों को घूमाते रहती है, अपने ही हाथों से, इसलिए इसका बाल आगे से थोड़ा सा घूम सा गया है, आप लोग देख सकते हैं, को सीधा बाल नहीं है, इसका फ्रेंट पे, ये हमेशा हाथों से ही मुड़ाते रहती है, उसको घूमाते रहती है, इसलिए वो मुड़ ही गया है, पर्मानेंट, कभी भी, यदि आप बालों को भी ऐसे एटते रहोगे, वैसे ये भी करते रहती है, तो वैसी होगे, बच्चे लोग का क्या है, इलो को इतना थोड़े नहीं, बस जैसे है, इलो को सीजार मिले तो इलो खुद से भी अपना बाल खुद से ही काट ले, जैसे तैसे ही लोग को थोड़े नहीं पता चलने वाला है, तो यहाँ पर मैं कैसे कॉटिंग की हूँ, आप से भी को दिखाओंगी, इन में देख लिए एंट कैसे कैसे मैंने काटिंग किया, और कैसा लुक आया है आगे से इसका small है और पिछे से इसको deep you आप बोल सकते हो आगे में short है पिछे में long है और वैसे इसका आगे का जो बाल है न वो मुड़ा हुआ इसलिए ज्यादा ही short लग रहे है बर ज्यादा short मैंने नहीं किया है कान तक ये बाल आएगा जब कान तक रहेगा तो सही रहेगा और फिर मैं कॉम कर करके जो भी extra hair से मैं उसको बार-बार cutting कर दे रही थी ताकि जो भी extra hair हो वो cut हो जाए कभी कभी क्या होता है कि जब हम cutting भी कर देते हैं उसके बाद फिर एक दो बाल छूट जाते हैं तो जब हम इस तरीके से यदि दुबारा रीचे करते हैं तो जो भी extra hair है या घुसा हुआ बाल है कपड़े में या फिर कहीं से भी तो बार-बार कॉम करो गिले बालों में एक भी बाल होगा extra hair निकला हुआ वो कट जाएगा तो इससे फनी सिंगे साथ बाल cutting हो जाता है यहां पर आप देख सकते हैं और कुछ इस तरीके से मैं guideline ले ले करके थोड़ा-थोड़ा बालों को करके और cutting कर रही हो ताकि जो भी extra hair है वो में काट दूंगी कुछ इस तरीके स अच्छा आता है बच्चा लोग सब कोई खुष हो गया कि बहुत अच्छा cutting हो गया है और भाइय भावी खुष हो गया थे कि हाँ इस बार बहुत ही अच्छा cutting हुआ है जैसा चाह रहते है वस ही हुआ है और उसका cutting हो चुका है friends आप लोग देख सकते हैं मैंने रीचे कर जब भी cutting करो तो रीचे कर लो रीचे करने से क्या होता है कि जो भी extra hair से वह भी निकल जाते हैं इसका front का भी बाल को थोड़ा से काट देते हैं पहले इसका साथना कट था अभी वह हलका सा बढ़ गया है तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है मैंने सूचा कि इसका साथ पर लिया और हलका हलका बस उसको cutting कर दिया हलका हलका बुवा जब professional कोस्मेटुल प्रोफेशनल मेकप आर्टिस्ट है professional hair stylist है तो क्यों ना cutting करें अपनी भतीजी का अच्छा सा haircut तो यहां पर मैंने इसका cutting कर दिया है आगे से भी पीछे से भी आप लोग देख सकते हैं पीछे से इसका लोग अब इसको स्कूल भी जाना है तो क्लिप लगा है अच्छा लगेगा अभी बाल गिला है जब बाल सुखे तो और भी अच्छा लगेगा गिले बालों में ना बाल पुरे चिपकचिप कर रहा है था हम लोग प्रोफेशनल सालोन में क्या करते सबके बालों को ड्रायर से अच्छे से सब सेट कर देते हैं तो बहुत ही वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ थैंक्स फॉर वाचिंग माइ वीडियो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब